ये आपका आज का संपादकीय पाठ है। देखिए, संपादकीय पाठ, एडिटोरियल, आर्टिकल, ये आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाते हैं। चाहे आप लोग सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी स्टेट पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इस तरह के आर्टिकल मिला करें तो आप लोग इन्हें जरूर पढ़ा करिएगा। अब भी अराजकता से घिरा बांग्लादेश, एक हमारा पड़ोसी देश है बांग्लादेश। पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, पांच राज्यों की सीमा लगती है हमारी। उन्नीस सौ इकहत्तर तक ये पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। तो यहाँ की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने अपना इस्तीफा दिया और भारत में शरण ले चुकी हैं। यहाँ बड़ी अशांति फैली हुई है, तो वहीं की बात हो रही है। बांग्लादेश में अंतरिम सरकार का गठन हुए दो माह से अधिक का समय हो गया है, लेकिन वहां से विचलित और चिंतित करने वाली खबरें आने का सिलसिला थम नहीं रहा है। यदि कभी मोहम्मद यूनुस से भेंट होती तो पूछूंगी कि ऐसा क्यों है। दो हज़ार पाँच में जब फ्रांस में उनसे मुलाकात हुई थी तो उन्होंने बार बार मुझसे कहा था कि बांग्लादेश लौट आइए। मैंने कहा था कैसे लौटूं, मुझे तो वहां की सरकार आने ही नहीं देगी। इस पर उन्होंने कहा था कि आने ना देने का क्या मतलब है, वह तो आपका ही देश है, अपने देश में जाना और रहना आपका जन्मसिद्ध अधिकार है। इस अधिकार को बाधित करने का अधिकार किसी सरकार के पास नहीं है। मैंने दुखी मन से कहा था, मैं तो कितनी बार दूतावास जा चुकी हूँ, ना तो मुझे वीजा दिया जाता है और ना ही मेरा पासपोर्ट रिन्यू किया रिन्यू होता है। उन्होंने मेरी मदद करने का वादा किया था। अब यह जानने की इच्छा हो रही है कि उन्होंने उन्होंने मेरी मदद करने का वादा किया था। अब यह जानने की इच्छा हो रही है कि उन्होंने मेरे लिए क्या कुछ किया होगा। शायद तब कई कारणों से मेरे हित में कुछ करना उनके लिए संभव नहीं रहा होगा, लेकिन अब तो वह सत्ता के सर्वोच्च शिखर पर है। अब तो सब कुछ उनके हाथ ही हाथ में है। क्या वह डर रहे हैं? और उनके आसपास जो लोग हैं वे सब कट्टरपंथी हैं। यह बात मुझसे बेहतर वह जानते हैं। क्या उन्हें डर लग रहा है कि मेरी मदद करने पर नए जिहादी दोस्त कहीं उनसे नाराज ना हो जाएं? आखिर इस उम्र में वह किन के साथ खड़े हैं? क्या उन्हें अफसोस नहीं हो रहा है? मेरे तो तीस साल निर्वासन में बीत गए, बाकी जितना उम्र बची है वह भी इसी तरह गुजर जाएगी। कम से कम मैं इस गर्व के साथ मर सकूंगी कि अपनी सुख सुविधाओं के लिए कभी मैंने अपने शत्रु के साथ समझौता नहीं किया। क्या वह भी इस तरह गर्व कर सकेंगे? सबको पता है कि मोहम्मद यूनुस मेरी बातों का जवाब नहीं देंगे। बांग्लादेश में हो क्या रहा है? जो भी आदमी पसंद नहीं आ रहा है उसे हत्या के झूठे मामले में फंसाकर गिरफ्तार किया जा रहा है। भिन्न राजनीतिक विचार को बर्दाश्त नहीं किया जा रहा है। विरोधियों को या तो मार दिया मार डाला जा रहा है या जेल में डाल दिया जा रहा है। विषमता विरोधी छात्रों ने अपने मेधावी होने का नकाब उतार फेंका। वे ना तो मेधावी छात्र हैं और ना ही विषमता विरोधी, उल्टे वे विषमता के ही पक्षधर हैं। इसलिए हिंदुओं समेत अन्य अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न जारी है। हसीना सरकार की जगह जमात इस्लामी पंथी एनजीओ सरकार ने ले ली है और इस सरकार के लोग अपने असल चेहरे के साथ सामने हैं। ये जमात इस्लामी के छात्र संगठन शिविर और हिजबुत तहरीर संगठन के लोग हैं। जर्मनी, रूस, ऑस्ट्रिया, अमेरिका, मिस्र, जॉर्डन, सऊदी अरब, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान समेत अनेक देशों ने हिजबुत तकरीर तहरीर पर प्रतिबंध लगा रखा है और इस संगठन पर गत दिवस भारत सरकार ने भी प्रतिबंध लगाया था। यह ध्यान रहे कि यूनुस ने सत्ता में आने के बाद हिज, हिजबुत तहरीर पर लगा प्रतिबंध हटा लिया था। यूनुस हितबुत हिजबुत तहरीर के नेताओं के साथ को साथ लेकर अमेरिका गए। वहां ऐसे ही एक नेता महफूज आलम की भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए कह रहे थे कि बांग्लादेश के जनांदोलन की पटकथा इन्होंने ही लिखी थी। साफ है कि यह कथित जनांदोलन अचानक हुई क्रांति नहीं है। और विडंबना है कि इस्लामी आतंकियों का सफाया करने के लिए जिस अमेरिका ने लाखों डॉलर खर्च किए हुए है, इस कथित क्रांति पर ताली बजा रहा है। पूर्वी पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन कुछ ज्यादा ही खुश हैं। महफूज आलम ने छात्र का वेश धरकर पूरे बांग्लादेश को मूर्ख बनाया और आप देखते हैं यूनेस्को उसे महान क्रांतिकारी बताकर लोगों को मूर्ख बना रहे हैं। आखिर वह यह कैसे नहीं देख रहे हैं कि बांग्लादेश के दुर्गा पूजा पंडालों में इस्लामिक कट्टरपंथी जिहादी तराने गा रहे हैं। बांग्लादेश की जेलों में बंद तमाम अतिवादियों आतंकियों को यूनुस सरकार ने रिहा कर दिया। कुछ दिन पहले ही आतंकी संगठन जमा जमायतुल अंसार फिल हिंदाल सरकिया के बत्तीस सदस्यों को रिहा किया गया। अगर यूनुस सचमुच बांग्लादेश से प्यार करते हैं तो वहां जारी मॉब लिंचिंग के सिलसिले को खत्म करने के बारे में सोचते हैं। और यह यह याद रहे कि बांग्लादेश से घृणा करने वाले और उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश को बॉटमलेस बास्केट कहने वाले हेनरी किसिंजर को भी नोबेल पुरस्कार मिला था और यूनुस भी नोबेल पुरस्कार विजेता है। मगर इसका मतलब यह कतई नहीं है कि वह बांग्लादेश से बहुत प्यार करते हैं। हिजबुल तहरीर का सरगना महफूज आलम क्या मोहम्मद यूनुस का विशेष सहयोगी है या यूनुस की महफूज आलम के विशेष सहयोगी हैं? जो भी हो, यह साफ है कि बांग्लादेश में अभी अराजकता फैली है। यूनुस को इसकी परवाह भी ही नहीं है। शेख हसीना अपने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए गद्दी पर बैठी थी। पिता का नाम, उनकी तस्वीरों और प्रतिमाओं को उन्होंने देश भर में फैला दिया और लोगों के मन मस्तिष्क को इस्लाम से भर दिया। उन्होंने सोचा था कि इससे देशवासियों के सोचने समझने की शक्ति कुंद हो जाएगी, वह अनंत काल तक सत्ता पर बैठी आराम फरमाएंगी। उन्होंने सोचा भी नहीं था कि मजहबी कट्टरता के नशे में विश्व तमाम लोग एक दिन जब जिहादी बन जाएंगे तब गोली चलाकर उनसे कुछ तो कुछ को तो मारा जा सकता है, लेकिन सबको नहीं। और यदि आप देखते हैं कि यूनुस ने पंथ निरपेक्षता बहाल करने की कोशिश की तो जिहादी सांप उन्हें भी डसेंगे। हसीना ने बदला लिए जाने के बाद चुनाव की व्यवस्था करके जितनी जल्दी वह अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो जाए उसके लिए उतना ही अच्छा होगा। उन्हें याद रखना चाहिए कि तीस लाख शहीदों के खून के बदले बांग्लादेश को आज़ादी मिली।
थी और उस आज़ादी को उलट देने की वह चाहे कितनी भी कोशिश कर लें वह सफल नहीं होगी। और उनके नाम पर देश चला रहे जिहादियों को तो लाभ मिल रहा ही रहा है। जमात शिविर और रजाकार समूह समेत दूसरे कट्टरपंथी संगठनों को भी लाभ मिल रहा है। ये लोग जिस तिस को देश छोड़कर चले जाने के लिए बाध्य कर रहे हैं, लगता नहीं कि उन्हें अति अतिवाद पर अंकुश लगाना चाहते हैं, जानते हैं। अगर जानते तो बांग्लादेश इतना अशांत नहीं होता। स्तंभकार बांग्लादेश से निर्वासित लेखिका हैं, इनका नाम है तस्लीमा नसरीन, इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। श्री राम के आदर्शों को अपनाने का उत्सव, तो आप देखते हैं कि दशहरा है ना। किसी भी समाज के विकास में नेतृत्व को विशेष भूमिका मिल होती है। नेतृत्व के प्रति मानव की भारतीय परंपरा में श्री राम एक ऐसे प्रजावत्सल और पराक्रमी शासक के रूप में प्रतिष्ठित हैं जो नैतिक मानदंडों के लिए पूरी तरह से समर्पित हैं और उनकी रक्षा में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। और उनके रामराज्य की छवि इसलिए प्रसिद्ध और लोकप्रिय है कि उन, उसमें आम जन को किसी भी तरह की किताब या फिर कष्ट नहीं अनुभव करने पड़ते थे, ना भौतिक, ना दैहिक और ना ही दैविक। यदि आज की शब्दावली में तो कहें तो जीवन की गुणवत्ता उच्च स्तर की थी और मानव विकास सूचकांक भी आदर्श स्तर का था। कब? भगवान राम के समय। लोग सुखी और समृद्ध थे। श्री राम लोक जीवन के प्रति अत्यंत संवेदनशील थे और लोकहित ही उनका सर्वोपरि सरोकार था। और इसी कारण जब अयोध्या में उनके नाम का मंदिर निर्मित हुआ तो समस्त विश्व का हिंदू समाज उल्लास से भर उठा। राम का आप देखते हैं कि नेतृत्व पाकर सभी वर्ग धन्य थे। ऐसा नेतृत्व प्रदान करने के लिए बड़ी तैयारी हुई थी। विभिन्न कौशलों में सक्षम श्री राम को बाल्यावस्था से ही प्रशिक्षण मिल रहा था। वह एक तपस्वी की भांति साधना कर रहे थे। उन्हें एक लंबे कंकट कंटंक कीट जीवन पथ पर चलना पड़ा और प्रतिरोध की क्षमता भी विकसित करनी पड़ी। श्री राम ने जीवन में सभी विपर्याओं को बड़ी सहजता से स्वीकार किया और किसी के प्रति कुंठा या झोंक का भाव नहीं पाला। ये अनुभव उनको और परिपक्व करने वाले सिद्ध हुए। श्री राम की निर्मित उनके विषम वनवासी जीवन के विभिन्न अनुभवों की विशेष भूमिका रही है। इस दौरान वह विभिन्न वर्गों से मिले, भिन्न भिन्न परिस्थितियों में तमाम कठिनाइयों को झेला, अनेक मित्र बनाए और साथ ही राजकाज की बारीकियों का अभ्यास भी किया। उन्हें मनुष्य जीवन की सीमाओं और संभावनाओं को पहचानने का और उनकी जटिलताओं को सीखने का अवसर मिला। और आप देखते हैं कि इससे उन्हें उनमें त्याग, संयम और संतोष के साथ आत्मनियंत्रण विकसित हुआ। मित्र, शत्रु, गुरु, भ्राता और पत्नी सबकी भूमिकाओं को देखते परखते श्री राम को भांति भांति के निर्णय भी लेने पड़े और इससे उनकी शक्ति और क्षमता संवर्धित होती रही। भिन्न भिन्न समूहों से जुड़ना उनकी जीवन यात्रा का मुख्य उपक्रम था। असत्य के प्रतीक रावण पर सत्य के प्रति मूर्ति श्री राम की विजय उनके नेतृत्व और शक्ति संधान की परिणति थी। श्री राम की शक्ति पूजा लोक प्रसिद्ध हुई और यह अक्सर जन जन के उल्लास का एक अप्रतिम और अविस्मरणीय अविस्मरणीय आख्यान बन गया। विजयदशमी का पर्व उसी जन उल्लास की अभिव्यक्ति है।
और आप देखिए वस्तुतः रावण का विनाश श्री राम की लोक यात्रा का एक मुख्य प्रस्थान बिंदु है, जहां से उस यात्रा का नया अध्याय शुरू होता है। रावण पर विजय पाने के बाद श्री राम को लोक कल्याण के लक्ष्य भेदने थे और उसके लिए भी मनोयोग से लगे रहे। यह काम सुगम नहीं था, परंतु राजा श्री राम ने जो अनुकरणीय शासन संचालन किया वह जन जन के मन में बस गया। उनका शासन स्वस्थ और आश्वस्ति का प्रतीक था। राम राज्य सुशासन का प्रतिमान बन गया। शासक श्री राम के जीवन का एक बड़ा महत्वपूर्ण अध्याय उनके लिए, उनके द्वारा किए जाने वाले लोक संग्रह के कार्य से जुड़ा। शासन से जुड़कर आप देखिए लोक जीवन को उत्तम बनाने और सामाजिक उन्नति के लिए उनका सक्रिय और कर्मठ जीवन लोक स्मृति का अंग बनकर मानवता के लिए प्रेरक बन गया। महात्मा गांधी के मन में रामराज्य की एक, एक आप देखते हैं कि फितीकर छवि बनी और उन्होंने स्वाधीन भारत में उसकी स्थापना का स्वप्न देखा। नेतृत्व गुण और नेतृत्व की प्रक्रियाएं प्रत्येक संगठन को संचालित करने के लिए अपरिहार्य हैं। आधुनिक प्रबंध विज्ञान के दृष्टिकोण से बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में पश्चिमी जगत में अनुसंधान और विचार विमर्श की पहल शुरू हुई। व्यक्ति, परिस्थिति व उनके बीच की अंतःक्रिया को केंद्र में रखकर नेतृत्व के मॉडल, सिद्धांत और प्रशिक्षण के उपाय ढूंढते जाते रहे। जैसे जापान की सांस्कृतिक, सांस्कृतिक संवेदना भिन्न किस्म की थी और वहां उसका उपयोग, उसका उपयोग अलग कर अलग नेतृत्व शैली अपनाई गई और इसके बड़े सार्थक परिणाम पाए गए हैं। वहां की उत्पादकता और आर्थिक उन्नति आश्चर्यजनक ढंग से दर्ज हुई। क्षरणशील परिस्थिति की एवं असुरक्षा और महायुद्ध की विभीषिका सहने के बाद भी वहां की असाधारण उन्नति चकित करने वाली है और इससे आप देखिए विश्व के समक्ष प्रगति का एक नया स्वरूप सामने रखा। वहीं भारतीय सांस्कृतिक परंपराओं और परिस्थिति भिन्न परिस्थिति भिन्न प्रकार की है। आज आप देखिए लोक कल्याण के साथ प्रतिबद्धता की जगह मात्र स्वार्थ सिद्ध वाली राजनीति आम बात हो गई है या किसी भी तरह श्रेय श्रेयस्कर नहीं है। आज राजनीति भरोसा तोड़ रही है। अधिकांश नेता अविश्वसनीय होते जा रहे हैं क्योंकि आप देखिए वे असत्य का सहारा ले रहे हैं। उन्होंने यह विस्मित कर दिया है कि प्रजा के सुख में ही राजा का सुख निहित होता है। आज के राजनीतिक वर्ग में देश और समाज का ख्याल नहीं है। आज तो आप देखते हैं कि नेता ही की खुशी सभी खुशी है, उसका परिवार ही सब कुछ है उसके लिए। वह अपने स्वार्थ के लिए तर्क गढ़ता रहता है। विजयदशमी का पर्व केवल चकाचौंध पैदा कर पटाखों के शोर में रावण दहन करने का नहीं है, वह अपनी कमजोरियों पर विजय के लिए भी आमंत्रित करता है। हमें अपने भीतर के रावण का पर विजय पानी होगी, ऐसा ना करना हमारे लिए आत्मघाती होगा। भारतवासियों को वेद में अमृत पुत्र कहा गया है और इस अमृत, अमृत की रक्षा का संकल्प लेना श्री राम के स्मरण को सार्थक बनाना है, बनाया गया। इसलिए विजयदशमी का उत्सव मनाने की सार्थकता उन मूल्यों का स्मरण करने व जीवन में प्रतिष्ठित करने में है और जिनकी अभिव्यक्ति श्री राम के कार्यों में प्रकट होती है। लेखक पूर्व कुलपति हैं, इनका नाम है गिरीश्वर मिश्र, इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। और अपने अंदर की कमजोरियों को पहचानिए। मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूँ कि देखिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि रामायण कथित है, कहानियां हैं, कोई हकीकत घटना नहीं है, सब लिख दिया गया, ऐसा कर दिया गया। मैं उनकी भी मान, बात मान लेता हूँ। और जो लोग कहते हैं कि भगवान राम इस धरती पर हुए हैं, सब कुछ, उनकी भी बात मान लीजिए आप।
दोनों लोगों की बात मानिए, जो भी है अपने अपने हिसाब से मानते रहिए, लेकिन आप सोचिए रामायण से महाभारत से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इसमें जो किरदार हैं उनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और मैं कहता हूँ कि आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ तो और मुझे लगता है कि आप रामायण और महाभारत से बहुत कुछ सीख सकते हैं कि आप के अंदर जो कमी है, जो आप देखते हैं कि पेपर दे के आते हैं ना और आप कहने लगते हैं भैया हमारा हुआ नहीं है, क्यों नहीं हुआ, इस वजह को आप पहचानिए, उन वजहों को सुधारिए और सुधार आगे करके आगे बढ़िए आप। ये सब हो पाएगा थोड़ा ईमानदारी से अगर आप लोग अपना काम करें, अपना कर्तव्य निभाएं। अब आप देख लीजिए, मैं तो कहता हूं कि राम से और सीता से मैंने बहुत कुछ सीखा। अब आप खुद सोच के देखिए, आज के समय को देख लीजिए, आज के जो कहते हैं सीता सीता की बात करते हैं या राम की बात करते हैं, मुझे नहीं लगता है कि आज के समय में कोई सीता बन सकता है या राम बन सकता है। आप खुद सोच के देखिए कि सोने की लंका पड़ी हुई है और उस महिला का आप देखते हैं कि अपने पति के प्रति प्रेम देख लीजिए। आज के लोगों को देख लीजिए, सोने की लंका छोड़िए, आजकल आप देखिए चांदी की लंका भी हो तो पता नहीं क्या क्या बदल दिया जाए, कब उनका मन डोल जाए। राम को देख लीजिए, राजा होने के बाद अयोध्या से आप सोचिए पैंतीस सौ से सैंतीस सौ किलोमीटर दूर है श्रीलंका, अपनी पत्नी की खोज में जाते हैं। आज के हों तो आज के राम तो कहेंगे कि वो छोड़िए ना, चलिए दूसरी शादी कर लेते हैं, दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान से हमें लड़ने की हिम्मत ही नहीं है। आप सोचिए वो इतनी तपस्या करता है, जंगलों में जाता है, बानरों को इकट्ठा करता है और युद्ध लड़ता है, जीतता है, अपनी पत्नी को लेके आता है। अब सोच के देखिए आप लोग कितनी बड़ी बात होती है। सब ये सोचा करिएगा, समझा करिएगा। चारित्रिक दृढ़ता। रावण के अत्याचार एवं अनचाहे से समस्त सृष्टि पीड़ित थी, किंतु कोई उसे चुनौती देकर उससे युद्ध करने का साहस नहीं बटोर पा रहा था। देवमंडल तक उससे भयाक्रांत रहता था, ग्रहों को भी उसने बंदी बना रखा था। रावण की शक्ति से भगवान श्री राम ना परिचित रहे, यह संभव नहीं है। इसके बावजूद श्री राम ने रावण से युद्ध करने का निर्णय किया तो इसी कारण कि किसी भी तरह से के युद्ध को जीतने के जीतने की उसके पास विशेषज्ञता थी। श्री राम की चरित्र में प्रथमतः दृष्टि उस समय प्रत्यक्ष होती है जब वह रावण वध के लिए शक्ति स्वरूपा मां दुर्गा की आराधना के लिए उन्मुख हुए और इस प्रसंग के अनुसार मां दुर्गा को अर्पित करने के लिए रखे 108 कमल पुष्पों में एक कम पड़ गया। तब श्री राम ने तय किया कि बचपन में मां कौशल्या ने उनकी आंखों की तुलना कमल नयन से करती थी। तब श्री राम ने एक नेत्र खुद अपने तीर से निकालकर मां दुर्गा को चढ़ाना चाहा, लेकिन ऐसा करने से पहले मां दुर्गा ने उनके हाथ पकड़ लिए और कहा, श्री राम आप परीक्षा में सफल हुए। इस प्रकार मां दुर्गा ने उन्हें विजयी भाव का आशीर्वाद दिया, वह रणभूमि में अपना लक्ष्य पूरा कर सके। और इस प्रसंग में बहुत गहरे और छिपे हुए हैं और इस पर दृष्टि डालने से स्पष्ट होता है कि जब कोई कार्य किया जाए तो उसमें पूरा समर्पण और एकाग्रता होनी चाहिए। श्री राम द्वारा एक आंख में एक आंख मां दुर्गा को अर्पित करने का उद्देश्य यही दर्शाता है कि सत्य का पथ एक ही होता है, इसमें अनेकता का रास्ता नहीं ढूंढना चाहिए। जबकि राम के दस शीश का रावण के दस शीश का अर्थ यह है कि वह जिस जिस दिशा में जाता उस उस दिशा में उसका सिद्धांत बदल जाता था। चूंकि दिशाएं दस हैं इसलिए वह हर दिशाओं में भिन्न भिन्न प्रकार का आचरण करता था। यही कारण है कि उसकी एकाग्रता नहीं थी और वह श्री राम के हाथों मारा गया। और आप देखते हैं कि लोग असफलता के हाथों मारे जा रहे हैं ना, उनकी भी यही परेशानी है। आप देखिए, मिलिए आप बच्चों से, मुझे एक परसेंट ईमानदार ऐसे बच्चे नहीं मिले हैं जो अपनी पढ़ाई के प्रति ईमानदार हों। मैं हकीकत बात कह रहा हूं। अब आप देखते हैं कि जो मैंने कहा ना, उनके पास अगर कोचिंग के लिए पैसे नहीं है, कोई किताब नहीं है, तो उस किताब का रोना रोते रहेंगे, कोचिंग का रोना रोते रहेंगे। जब उन्हें वो किताब मिल जाए, जो वो परिस्थिति मिल जाए, कोचिंग मिल जाए, सब कुछ मिल जाए, फिर वो एक कमी ढूंढ लेते हैं, फिर उसका रोना रोते रहते हैं। और मैं आप लोगों से हमेशा कह रहा हूँ कि निरंतरता बहुत बड़ा मोटिवेशन है। डेली आप लोग, मैं कहता हूँ अठारह बीस घंटे पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप डेली हर हाल में छह से आठ घंटे तो पढ़ सकते हैं ना भाई। और मैं कहता हूं कि पढ़ाई लिखाई के लिए मत टाइम टेबल बनाइए, स्टडी के लिए मत टाइम टेबल बनाइए कुछ। भैया आप ईमानदारी से छह से आठ घंटे सो लीजिए, भैया छह घंटे आप लोग खाने पीने के लिए, नहाने के लिए दे लीजिए, बाकी ईमानदारी के जो टाइम बचा ना उसे पढ़ाई करिए। अब आप सोच लीजिए सब कुछ हो जाएगा अगर आप लोग सौ परसेंट अपनी ईमानदारी से देंगे ना, तो मैं इतना गारंटी के साथ कह सकता हूं कि पॉजिटिव रिजल्ट ही मिलेगा। ऑनलाइन सट्टेबाजी, यह अच्छी खबर है कि ऑनलाइन सट्टेबाजी में लिप्त रहे महादेव सट्टा ऐप के संचालक सौरभ चंद्राकर को दुबई में गिरफ्तार कर लिया गया है और शीघ्र ही उसे भारत लाया जाएगा। लेकिन प्रश्न यह है कि क्या इससे ऑनलाइन सट्टेबाजी पर लगाम लग सकेगी? यह प्रश्न इसलिए है क्योंकि ऑनलाइन सट्टेबाजी का धंधा बेलगाम हो रहा है। ना जाने कितने ऐप हैं जो लोगों को सट्टा खेलकर लाखों करोड़ों रुपए जीतने का प्रलोभन देते हैं। आमतौर पर लोग पैसा पाने के बजाय गंवाते ही हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऑनलाइन सट्टेबाजी का पूरा तंत्र इस तरह काम करता है कि सट्टा खेलने वाला ही घाटे में रहे। यही किसीनों में होता था, लेकिन वे सीमित थे, उनमें चुनिंदा लोग ही जाते थे। स्मार्टफोन के जरिए ऑनलाइन सट्टेबाजी की सुविधा तो हर किसी को उपलब्ध हो गई। हालांकि ऑनलाइन सट्टा कंपनियां यह चेतावनी देती हैं कि इसमें जोखिम और लत लग सकती है, लेकिन प्राय लोग इसकी परवाह नहीं करते हैं। अंततः इसके दुष्परिणाम ही भुगतने होते हैं। और इसका कारण यह है कि ऑनलाइन सट्टा कंपनियों को नियंत्रित करने के लिए जैसे नियम कानून होना चाहिए उसका अभाव अधिक है। समस्या केवल यह नहीं है ऑनलाइन सट्टा कंपनियां लोगों को लत बनाकर उनका पैसा हजम कर रही हैं, बल्कि यह भी है कि वे मनी लॉन्ड्रिंग का काम कर रही हैं। संदेह है कि महादेव सट्टा ऐप के संचालक ने छह हजार करोड़ रुपए का घोटाला किया। यह कहना कठिन है कि ऑनलाइन सट्टेबाजी के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का यह इकलौता मामला है या सरकार ऑनलाइन सट्टेबाजी के कारण हो रही आर्थिक मानसिक नुकसान से वास्तव में चिंतित है, तो फिर उसे सक्रियता दिखानी होगी। वह इससे अनभिज्ञ नहीं हो सकती है कि ऑनलाइन सट्टेबाजी के कई रूप हैं। ऑनलाइन गेमिंग भी सट्टेबाजी का जरिया बन गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि ऑनलाइन सट्टेबाजी और गेमिंग को साफ तौर पर परिभाषित नहीं किया गया। सट्टेबाजी के जरिए बने और बने कुछ ऑनलाइन गेम इसके बेरोक टोक दिखाए जा रहे हैं क्योंकि उन्हें कौशल का पर्याय मान लिया गया है। निसंदेह कुछ ऑनलाइन गेम कौशल का पर्याय हो सकते हैं और भी और हैं भी, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि वे जुआ खिलाने के बालों के हथियार बन गए जाएं। सरकार को आप देखते हैं कि चेतना होगा। ऑनलाइन गेमिंग का नियम नियम आप देखिए इस तरह करना होगा कि वे लोगों की गाड़ी कमाई लूटने का जरिया न बने। यह ठीक नहीं कि संदिग्ध किस्म की ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों का प्रचार जाने माने खिलाड़ी और कलाकार कर रहे हैं। इसका कोई मतलब नहीं है कि हे दृष्टि से देखा जाने वाला जुआ यदि तकनीक के सहारे मोबाइल पर खिलाया जाने लगे तो उसे वैध और स्वीकार मान लिया जाए। बुराई बुराई ही होती है, वह चाहे जिस रूप में हो, और इससे संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता है कि महादेव ऐप संचालक को गिरफ्तार कर लिया गया है। आप देखिए बड़ी बड़ी हस्तियां जिन्हें लोग मानते हैं, अपना आइडियल मानते हैं, वो भी गेम खेलने के लिए उकसा रहे हैं, लोगों को प्रेरित कर रहे हैं। और आप देखिए अगर आप कहीं जुआ खेल रहे हैं, आप ताश के पत्ते खेल रहे हैं, तो पुलिस देख लेगी, आपको गिरफ्तार कर लेगी। अब आप देखिए आपको कहीं जाने की चार लोगों की जरूरत नहीं है। आप देखिए अपना मोबाइल है ना, उसी पर आपको वो चार लोग मिल जाएंगे, गेम खेलने वाले मिल जाएंगे, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अपने रूम में बैठकर आप लाखों उड़ा सकते हैं। ये देख लीजिए। ये आप देखिए वंचितों का सम्मान, तो संतों की कोई जाति नहीं होती और पूर्व में महामंडलेश्वर जैसे पदों पर कई दलित संत आसीन हो चुके हैं, लेकिन उनकी संख्या कम ही है। अब जूना अखाड़ा ने यह निर्णय लेकर उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में महाकुंभ में वंचित समाज के इकहत्तर संतों संत महामंडलेश्वर बनाए जाएंगे। सामाजिक समरसता के अपने प्रयासों को व्यापक दिशा दी है। जूना अखाड़े का यह कदम इस पिछली धारणा को भी खत्म करेगा कि संत समाज में महत्वपूर्ण पदों पर उच्च वर्ग के लोग ही आसीन होते हैं। इसी अखाड़े ने अनुसूचित जाति के संत स्वामी महेंद्रानंद गिरी को सबसे पहले जगत गुरु की संज्ञा दी थी और उन्हीं को यह जिम्मेदारी भी दी थी कि वे वंचित समाज में धर्म प्रचार प्रसार बढ़ाएं और उन्हें धार्मिक रूप से शिक्षित करें। और आप देखिए इन्हें में इन्हीं में योग्य लोगों का चयन कर सनातन धर्म में प्रतिष्ठित महत्वपूर्ण पदों पर आसीन किया जाएगा और उन्हें मठ मंदिरों की जिम्मेदारी दी जाएगी। सनातन धर्म की मूल अवधारणा भी यही है कि सभी वर्गों को सम्मान और अधिकार मिले, सम्मान और अधिकार मिले। जूना अखाड़े ने अब तक अनुसूचित जाति के पांच हजार से अधिक लोगों को संन्यास दिलाया है, जिसमें अन्य अखाड़े भी प्रेरणा लेंगे। इस अभियान के उद्देश्य दूरगामी है, क्योंकि सनातन धर्म के समक्ष मतांतरण एक बड़ी समस्या के रूप में उभरा है। इसका एक प्रमुख कारण धार्मिक और सामाजिक उपेक्षा भी है। ईसाई मिशनरियां आदिवासी व अनुसूचित जाति बहुल क्षेत्रों की अधिक ही अधिक क्षेत्र सक्रिय हैं और लोगों को प्रलोभन देकर मतांतरण करा रही हैं। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद भी मतांतरण को एक बड़ा संकट मानता है। इस प्रकार प्रभावी रोक तभी लग सकेगी जब संत समाज सक्रिय हो। वंचित समाज के लोगों को संन्यास लेने और धार्मिक पदों पर आसीन होने से सनातन धर्म की एकजुटता और मजबूत होगी। और आप देखते हैं कि जन्म से नहीं होना चाहिए कोई भी, आप देखते पद कर्म से होना चाहिए, आपकी योग्यता के हिसाब से होना चाहिए। यूरोपा पर जीवन की तलाश, तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा बृहस्पति ग्रह के चंद्रमा उपग्रह यूरोपा पर आप देखते हैं कि जम यूरोपा पर जीवन की तलाश के लिए अपने महत्वाकांक्षी यूरोपा क्लिपर मिशन के लॉन्च करने की तैयारी में यूरोपा क्लिपर मिशन का स्पेसक्राफ्ट नासा का अब तक का सबसे बड़ा, सबसे हाईटेक उन्नत वैज्ञानिक उपकरणों से लैस अंतरिक्ष यान है। बृहस्पति के प्रमुख चंद्रमाओं में से एक यूरोपा विज्ञानियों के लिए लंबे समय से रुचि का विषय रहा है। दावा है कि यूरोपा की बर्फीली सतह के नीचे एक विशाल तरल पानी का महासागर है जो जीवन के लिए अनुकूल हो सकता है, क्योंकि पृथ्वी पर जीवन के लिए आवश्यक तत्व जैसे पानी, ऊर्जा स्रोत, अन्य रासायनिक पोषक तत्व यहाँ विद्यमान हो सकते हैं। देखिए नासा की बात करें तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है नासा। हमारी जिस तरह से इसरो है ना, उसी तरह से नासा है। इसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। वस्तुतः हमारे सौरमंडल में मंगल ही एक ऐसा ग्रह है जिसे लेकर प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक के विज्ञानियों ने तरह तरह के जीवन विद्यमान होने की कल्पना की है। हालांकि इधर हाल के वर्षों में खो, हुए खोजों के बाद खगोलीय जीव विज्ञानियों का यह मानना है कि हमारे सौरमंडल के तमाम ग्रहों के चंद्रमाओं में जीवन होने की संभावना मंगल से अधिक है। फिलहाल इस समय इस समय सौरमंडल में जीवन की मौजूदगी के मामले में बृहस्पति चंद्रमा यूरोपा अन्य सभी चंद्रमाओं से काफी आगे है। कुछ विज्ञानियों का मानना है कि जितना खर्च मंगल की जांच पड़ताल पर किया जा रहा है उसकी जगह यह पैसा यूरोपा पर जीवन की संभावनाओं को तलाशने के लिए अंतरिक्ष अभियानों पर खर्च किया जाना चाहिए। उन्नीस सौ पंचानवे में नासा का गैलीलियो अंतरिक्ष यान यूरोपा के नजदीक से गुजरा और उस उसके द्वारा लिए गए चित्रों का जब विज्ञानियों ने विश्लेषण किया तो यह पता चला कि उस पर पृथ्वी के सभी समुद्र समुद्रों में मौजूद पानी से भी अधिक पानी है। यूरोपा क्लिपर मिशन का उद्देश्य विशाल का समुद्रों से भरपूर बृहस्पति के इस बर्फीले चंद्रमा को की खोजबीन करना है और यह पता लगाना है कि क्या यह पृथ्वी से इतर जीवन के लिए उपयुक्त है। इस मिशन को इसी महीने के आखिरी में लॉन्च किया जा सकता है। यूरोपा क्लिपर को बृहस्पति तक पहुंचने में लगभग छह साल की समय लगेगा। यह वर्ष 2030 के आसपास यूरोपा की कक्षा में प्रवेश करेगा। प्रसिद्ध विज्ञान तथा कथा लेखक सर आर्थर क्लार्क ने काफी समय पहले ही यह भविष्यवाणी कर दी थी कि यूरोपा पर जीवन है। यह भविष्यवाणी आज सच साबित हो चुकी है। वैसे यूरोपा पर किसी तरह का जीवन अभी रहस्य के अंधेरे में है। इसी रहस्य का पर्दाफाश करने के लिए ही नासा यूरोपा क्लिपर मिशन को अंजाम देने की योजना बना रहा है। उम्मीद है कि इस मिशन को से बृहस्पति के इस अद्भुत चंद्रमा की असलियत जल्द ही सामने आएगी। अच्छी बात है, जीवन ढूंढा जा रहा है दूसरों ग्रहों पर भी, उपग्रहों पर भी। ये आप देखिए टिप्पणियां रहती हैं, देख लिया करिए, देखना हुआ करे तो। आजकल आप देख रहे हैं कि साइबर ठगी की घटनाएं भी बढ़ रही हैं, थोड़ा आप लोग भी जागरूक रहा करिएगा। साइबर ठगी की बढ़ती घटनाओं पर नियंत्रण और किसी भी तरह के, मैं कहता हूँ, लालच में मत फंसिएगा। और आपको अगर कहीं से कोई लालच मिल रहा है ना तो उसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, ये मान के चला करिएगा। और मैं कहता हूँ ना कि आजकल बिना मेहनत के और फ्री का कुछ नहीं मिलता है। वर्तमान में भारत की बड़ी आबादी इंटरनेट नेटवर्किंग साइट्स का उपयोग करती है। भारत में इंटरनेट नेटवर्किंग साइट्स के उपयोग के प्रति लोगों में जानकारी का अभाव है। इसके साथ ही अधिकतर नेटवर्किंग साइट्स में के सर्वर विदेश में है और जिसे भारत में साइबर अपराध घटित होने की स्थिति में इनकी जड़ तक पहुंच पाना कठिन होता है। मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग की आबादी में गिने चुने लोग ही ऐसे हैं जिनके पास मोबाइल फोन नहीं है और जिनके पास है उनमें से बहुत कम ऐसे लोग होंगे जिन तक पहुंचने की कोशिश साइबर अपराधियों ने नहीं की हो। इनमें इन्हीं में से कुछ ना कुछ इन अपराधियों की चालों का शिकार बन जाते हैं और फंस जाते हैं।
सतर्कता से ही संभव बचाव। तो भारत इंटरनेट का तीसरा सबसे बड़ा उपयोग करता है। हाल के वर्षों में साइबर अपराध कई गुना बढ़ गए हैं। साइबर सुरक्षा उपलब्ध कराने के लिए सरकार की ओर से कई कदम उठाए गए। कैशलेस अर्थव्यवस्था को अपनाने की दिशा में बढ़ने के कारण भारत में साइबर सुरक्षा सुनिश्चित करना आवश्यक है। डिजिटल भारत कार्यक्रम की सफलता काफी हद तक साइबर सुरक्षा पर निर्भर करेगी। अतः भारत को इस क्षेत्र में तीव्र गति से कार्य करना होगा। वहीं दूसरी ओर इंटरनेट मीडिया ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार को नया आयाम दिया। आज प्रत्येक व्यक्ति बिना किसी डर के इंटरनेट मीडिया के माध्यम से अपने विचार रख सकता है और उसे लाखों लोगों तक पहुंचा सकता है, परंतु इंटरनेट मीडिया का सावधानी से उपयोग ऑनलाइन ठगी से बचा सकता है। आजकल देखिए किस तरह से ऑनलाइन ठगी भी हो रही है। साइबर ठगी, साइबर ठगी के मामले निरंतर बढ़ रहे हैं। Reserve bank of India RBI की बात हो रही है, हमारी केंद्रीय बैंक है, बैंकों का बैंक कहते हैं। एक अप्रैल 1935 में स्थापना हुई थी, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो आरबीआई के अनुसार साल 2018-19 में डिजिटल बैंकिंग फ्रॉड चौहत्तर प्रतिशत बढ़कर इकहत्तर हजार पाँच सौ तैंतालीस करोड़ रुपए का हो गया है। इससे इससे एक साल पहले वित्त वर्ष यानी कि 2017-18 तक यह आंकड़ा इकतालीस हजार एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए का हुआ था। बैंकों ने 2018-19 में 6,801 फ्रॉड के मामले की जानकारी दी, दो जो वर्ष 2017-18 में 5,916 थी। बैंकिंग धोखाधड़ी के मामले में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक सबसे आगे हैं। धोखाधड़ी के कुल मामलों में आप देखिए पचपन दशमलव चार प्रतिशत सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों से जुड़े हैं। वहीं निजी क्षेत्र और विदेशी बैंकों की धोखाधड़ी में कुल धोखा कुल धोखाधड़ी में हिस्सेदारी तेईस तीस दशमलव सात प्रतिशत और ग्यारह दशमलव दो प्रतिशत रही है। और आप देखते हैं कि पिछले ग्यारह वर्ष में वर्ष में बैंक फ्रॉड की कुल तिरपन हजार तीन सौ चौंतीस मामले सामने आए हैं, जबकि इनके जरिए दो दशमलव जीरो पाँच लाख करोड़ रुपए की धोखाधड़ी हुई है। आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार बाईस तेईस में तीस हजार करोड़ रुपए का बैंक धोखाधड़ी की शिकायतें देश में दर्ज की गई हैं। अभी तक साइबर अपराधी यूपीआई, ओटीपी धोखाधड़ी, नौकरी के नाम पर ठगी, सामान आपूर्ति ठगी आदि के जरिए लोगों को ठगते आ रहे हैं। अब डिजिटल अरेस्ट भी साइबर अपराधियों का बड़ा हथियार बनकर सामने आ रहा है। आप देखते हैं कि आपको वीडियो कॉल आता है, आपको किसी भी तरह से डराया जाता है कि आपके परिवार के मेंबर के साथ ये हुआ है या आपने कुछ गलत काम किया है, और आप देखते हैं कि आपको वीडियो कॉल में कहीं जाने नहीं दिया जाएगा, आपसे ठगी कर ली जाएगी, आपको प्रताड़ित किया जाएगा। थोड़ा जागरूक रहा करिएगा। और किसी भी तरह का आप देखिए ऑनलाइन कोई एफआईआर मतलब आपके आपको अरेस्ट नहीं किया जाता है ऑनलाइन। ये आपकी एफआईआर की कॉपी लेकर आएगा आपके घर, तभी आपको अरेस्ट किया जाएगा। ये बातें कुछ कॉमन सेंस वाली होती हैं। और जो लोग कुछ गलत होता है ना किए होते हैं ना, वो डर जाते हैं, वो फंस जाते हैं। साइबर ठगी में नवाचार, आज अपराधियों के फ्रॉड का तरीका भी नवाचार से युक्त है। जहां पहले अपराधी किसी भी बैंक ट्रांजेक्शन के लिए बैंक अकाउंट धारक के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजकर अपनी किसी चालबाजी से ओटीपी को प्राप्त कर व्यक्ति के बैंक का पूरा रुपया पल भर में खाली कर देता था, लेकिन आज अपराधी अपराध का तरीका बदल बदला हुआ प्रतीत होता है। वर्तमान में अपराधी फोन पे, ट्रू कॉलर और भीम ऐप आदि के यूपीआई माध्यम से व्यक्ति को लालच देकर एक बड़ी राशि का रिक्वेस्ट मैसेज करता है और व्यक्ति को फोन उसके करके उसे एक्टिवेट करने पर रिवॉर्ड की बात करता है। और जैसा कि मनुष्य स्वभाव से ही लालची प्रकृति का होता है, इसी तरह से इसी वजह से वह अपराधी के रिक्वेस्ट को एक एक्टिवेट कर देता है, जिससे व्यक्ति स्वयं ही अपराधी द्वारा बुने गए जाल में फंस जाता है और इस अपराध की जिम्मेदारी पीड़ित व्यक्ति स्वयं ले लेता है और पुलिस में शिकायत भी नहीं करता है। यदि करता भी है तो हम सब देश के प्रशासनिक अधिकारियों के ढोलमोल ढोलमोल आप देखते हैं रवैये से अच्छी तरह वाकिफ ही हैं, इसलिए लोगों को साइबर सुरक्षा के प्रति अधिक से अधिक जागरूक किया जाए और जिससे लोगों में डिजिटल इंडिया के प्रति सतर्कता लाई जा सके। आज प्रत्येक डिजिटल उपभोक्ता को फिशिंग एवं विशिंग से सावधान रहना होगा। फिशिंग ऐसी ईमेल्स को कहते हैं जो बैंक या फिर किसी लोकप्रिय शॉपिंग वेबसाइट या संस्थान से भेजी हुई लगती है और इनके इनसे ग्राहक की व्यक्तिगत जानकारियां हासिल करने की कोशिश की जाती है। इन पर दिए गए लिंक को क्लिक करने की वास्तविक जैसी वास्तविक जैसी दिखने वाली नकली वेबसाइट खुल जाती है और उस पर अपना यूजर आईडी और पासवर्ड दर्ज करते ही आपकी ऑनलाइन सुरक्षा पर खतरा बढ़ जाता है। और आप देखिए इससे mobile number, login ID, password, debit card संबंधी जानकारी, सीवी भी, जन्म तिथि जैसे लोगों को अहम जानकारियां चोरी की जा सकती हैं। अज्ञात स्रोतों से प्राप्त ईमेल, कॉल और एमएस एसएमएस के प्रति सतर्क रहना चाहिए। साथ ही सभी लोगों को जागरूक किया जा सके, इसके लिए जरूरत इस बात की है कि ग्राम पंचायत ग्रामीण पंचायतों में एक ऐसे व्यक्ति की नियुक्ति की जाए जो ग्रामवासियों की को डिजिटल मिशन के प्रति प्रेरित भी कर सके और धोखाधड़ी से अपने धन की सुरक्षा के उपाय बाबत प्रशिक्षण भी किसानों, मजदूरों या कम शिक्षित लोगों को प्रदान करें। परिणाम स्वरूप अब प्रत्येक व्यक्ति को ध्यान रखना होगा कि अनजान अनजान वीडियो कॉल को स्वीकार न किया जाए, अन्यथा डिजिटल अरेस्ट के शिकार बन सकते हैं। जागरूकता रहेगी तो साइबर अपराध से आसानी से बचा जा सकता है। या आप देखिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता का सामाजिक सरोकार, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात हो रही है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता कृत्रिम तरीके से बुद्धि बनने लगी है, देख रहे हैं। एआई के हर क्षेत्र में क्रांति लाने की अद्भुत क्षमता है, जो लंबे समय से चली आ रही समस्याओं का अधिक कुशल और प्रभावी समाधान उपलब्ध करा सकती है। एक के बाद एक लगभग सभी उद्योगों और व्यवसायों में एआई के लागू होने से हमारे सामाजिक ताने बाने पर खासा असर पड़ना अपेक्षित है। एआई अपने कौशल और क्षमताओं के दम पर हाशिए पर पड़े समुदाय समुदाय या फिर वंचित तबके के जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाने में प्रभावी भूमिका निभा सकते हैं। वर्तमान में कई वंचित समुदायों के लिए दुर्लभ स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा और परिवहन व्यवस्था को एआई सामान्य व्यक्ति की पहुंच में ला सकता है, जो उन्हें सशक्त बनाकर एक स्वस्थ और अधिक सफल जीवन जीने में मदद कर सकते हैं। और इन समुदायों की विशिष्ट जरूरतों को पूरा करने के लिए एआई की असीमित क्षमताओं का दोहन किया जा सकता है। उदाहरण के लिए एआई संचालित टेलीमेडिसिन या दूरस्थ स्वास्थ्य सेवा समाधान वंचित तबके और शेष आबादी आबादी के बीच स्वास्थ्य सेवा तक पहुंच के अंतर को कम करने में मदद कर सकती है। एआई संचालित शिक्षा समाधान हाशिए पर पड़े छात्रों को शिक्षा पाने के ऐसे अवसर प्रदान कर सकते हैं जो उन्हें उनकी व्यक्तिगत जरूरतों के अनुरूप ढलकर उनके शैक्षणिक परिणामों में अनपेक्षित सुधार ला सकती है। साथ ही परिवहन क्षेत्र में फैली असमानताओं को कम करने में मदद करके एआई हाशिए पर रहने वाले समुदाय के लिए परिवहन की लागत को कम करने में मदद कर सकते हैं। गरीबों के गरीबी के क्षेत्र की पहचान करने के लिए एआई का उपयोग लोगों की व्यक्तिगत गोपनीयता पर हानिकारक प्रभाव डाल सकता है, भेदभाव को बढ़ावा दे सकता है। इसके अलावा एआई के उपयोग के लिए बड़े निवेश की आवश्यकता होगी। ये चिंताएं जताई जा रही हैं, क्यों? क्योंकि फायदे हैं तो चिंताएं भी हैं। एक सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, उसी तरह से कोई टेक्नोलॉजी आ रही है, कुछ नया आ रहा है तो उसके फायदे भी रहते हैं, उससे जुड़ी चिंताएं भी रहती हैं। दोनों आपको याद रखना है, क्योंकि आप देखते हैं कि एआई सिस्टम को प्रभावी होने के लिए बड़ी मात्रा में डेटा की आवश्यकता होती है और यह डेटा प्राप्त करना महंगा हो सकता है। इसके अलावा बेहद एआई सिस्टम को अत्यधिक कंप्यूटिंग शक्ति की आवश्यकता होती है और जिसे सुचारू रूप से बनाए बनाए रखना महंगा हो सकता है। चुनौतियों के बावजूद इस बात पर सहमति बढ़ती जा रही है कि गरीबी और असमानता के खिलाफ लड़ाई में एआई एक शक्तिशाली उपकरण हो सकता है और इस क्षमता का अधिक से अधिक लाभ उठाने के लिए जरूरी जरूरी आप देखिए है कि सरकारें और संगठन कारोबारी मिलकर यह सुनिश्चित करें कि तकनीक का उपयोग जिम्मेदारी से करें। सही निवेश और सतर्क विनियमन के साथ एआई दुनिया भर में फैली गरीबी और असमानता को कम करने में मदद कर सकता है। सरकारें, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, नागरिक ऐसे समाधानों की तलाश कर रहे हैं जो टिकाऊ, लागत प्रभावी और प्रभावशाली हों। एआई का उपयोग ऐसे अभिनव और प्रभावी समाधान विकसित करने के लिए किया जा सकता है जो विभिन्न देशों और संदर्भों की विशिष्ट आवश्यकताओं के अनुरूप हो। और चूंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अपरिहार्य रूप से सर्वव्यापी होना तय है कि तय है, अतः इसके अंधाधुंध विकास और अनियंत्रित उपयोग के नैतिक प्रभाव पर विचार कर यह सुनिश्चित करना भी महत्वपूर्ण है कि किसी भी एआई आधारित एप्लीकेशन को कुछ इस तरह से बनाया और उपयोग किया जाए कि जो मानवाधिकारों का सम्मान करता हो और जो निष्पक्षता एवं समानता को बढ़ावा देता हो। ऐसा करने से यह हम यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग जिम्मेदारी से हो और इसका समाज पर लाभकारी प्रभाव पड़े। इसमें एआई के उपयोग के लिए स्पष्ट नियम, नीतियां और नैतिक दिशा निर्देश विकसित करना शामिल है। बाकी आप लोग बताइए, आप क्या सोचते हैं इस तरह के टॉपिक पर, सब्जेक्ट पर? अपनी राय आप लोग जरूर दिया करिएगा। अब देखिए, राजनीति की बातें हो रही हैं। हरियाणा में जो बीजेपी की जीत हुई, कांग्रेस की हार हुई है, तो ये अगर आर्टिकल पढ़ना है तो इसकी पीडीएफ आपको एजुकेशन सर्कल प्लेटफॉर्म है ना, उस पर मिल जाती है टेलीग्राम पर, वहां से जाकर पढ़ लिया करिए, डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग। जनगणना के दीर्घकालिक लाभ। देखिए, जनगणना की बात करें तो अठारह सौ बहत्तर में हुई थी लॉर्ड मेयो के समय से शुरुआत, और अठारह सौ इक्यासी से लॉर्ड रिपन के समय से नियमित जनगणना शुरुआत हुई थी। हर दस साल में होती है, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में होनी चाहिए थी, लेकिन नहीं हो पाई।
तो किसी भी देश के विकास के लिए जनगणना कराना आवश्यक है। किसी भी वर्ग या समुदाय के लिए नीति निर्धारण करने हेतु उसकी वास्तविक जनसंख्या की जानकारी होनी चाहिए। अब आप देखेंगे आपको अपने परिवार को चलाना है तो उसकी सही जनसंख्या के बारे में तो मालूम होना चाहिए, कितने मेंबर हैं, किनकी क्या जरूरतें हैं, ये कैसे मालूम चलेगा जब उनके बारे में आपको मालूम होगा। हमारे देश में पहली बार जनगणना अठारह सौ बहत्तर में प्रारंभ की गई और अठारह सौ इक्यासी में हमारी पहली पूर्ण जनगणना की गई। आज़ादी के बाद पहली जनगणना वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में की गई और आप देखते हैं तब से प्रत्येक दस वर्षों के अंतराल पर दो हज़ार ग्यारह तक भारत में कुल सात बार जनगणना की गई है। लेकिन आज़ादी के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब दो हज़ार इक्कीस में होने वाली जनगणना को कोविड महामारी के कारण रोक दिया गया, जो अभी तक नहीं कराई जा सकी। कैबिनेट द्वारा हाल ही में वन नेशन वन इलेक्शन पर आई कोविड समिति की रिपोर्ट को हरी झंडी दिखाने जाने पर अब जनगणना कराए जाने की उम्मीद बढ़ चली है। वर्तमान में देश में जातिगत जनगणना के लिए आवाज उठाई जा रही है। जातिगत जनगणना कहने का मतलब है कि जातियों की जनगणना हो कि इस जाति की संख्या इतनी है, इस जाति की संख्या इतनी है। और उन्नीस सौ इकतीस में अंतिम बार जातिगत आधारित जनगणना के आंकड़े जारी हुए थे। जो राजनीतिक दल आज जातिगत जनगणना के पक्षधर हैं, उनके द्वारा क्यों 2011 में कराई गई जातिगत जनगणना के आंकड़ों को सार्वजनिक नहीं किया गया था? आज देश की को जातिवादी राजनीति के दलदल में धकेलने का प्रयास किया जा रहा है। जातिगत जनगणना का एक राजनीतिक मुद्दा बन चुका है, क्योंकि इसी के आधार पर निःशुल्क योजनाओं के द्वारा वोटों को प्रभावित करके सरकार में आने के लिए रास्ते साफ होते हैं। जिन करदाताओं के पैसे से ये सभी योजनाएं संचालित होती हैं या फिर वोटों को प्रभावित करने के लिए चुनावी वादे किए जाते हैं, यदि उन करदाताओं के द्वारा भी कभी करदाताओं के मत जातिगत हिस्सेदारी की गणना कराने की मांग उठ खड़ी हुई तो राजनीतिक दल बड़े ही असमंजस में फंस जाएंगे। समाज की जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र आदि के चश्मे से न देखकर इन विघटनकारी नीतियों को समाप्त करने करके ही हम एक सशक्त भारत बना सकते हैं। इसके लिए सरकारों को अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन देने हेतु योजनाएं बनानी चाहिए और साथ ही सरकार सरकारी योजनाओं को लाभ जाति आधार पर न देकर आर्थिक आधार पर उपलब्ध कराना चाहिए। नेशनल डेटाबेस तो नागरिकों से जुड़े वास्तविक आंकड़ों का आज भी अभाव है और सरकार का हर विभाग अपनी योजनाओं के लिए अलग अलग सर्वे कराता है, पहचान पत्र जा, जारी करता है, आंकड़े तैयार करता है और उन पर हजारों करोड़ रुपए खर्च करता है। उदाहरण के लिए सरकार यदि विधवा महिलाओं के लिए कोई योजना लागू करना चाहती तो किस उसे किसी भी आंकड़े से यह जानकारी नहीं मिल सकती है मिल कि हमारे देश में कितनी विधवाएं महिलाएं। जब वास्तविक आंकड़े ही नहीं होंगे तो सही और प्रभावी नीतियों का निर्माण कैसे संभव। इस बार बजट में जनगणना हेतु लगभग तेरह सौ दस करोड़ रुपए की धनराशि निर्धारित की गई है। आधार कार्ड बढ़ाने पर उन 2009 से 2024 के मध्य सत्तर हजार करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि खर्च की गई। उसी प्रकार बीपीएल सर्वे, एनएचएफएस सर्वे, बाल गणना, उज्ज्वला योजना, आयुष्मान योजना, खाद्य योजना, किसान सम्मान निधि, मतदान पहचान पत्र, राशन कार्ड, परिवार रजिस्टर, पहचान पत्र, परिवार पहचान पत्र, जाति प्रमाण पत्र जैसी अनेक अन्य योजनाएं और सुविधाओं के सर्वे और लाभार्थियों की पहचान के लिए केंद्र सरकार, राज्य सरकारें लाखों करोड़ रुपए खर्च करती हैं। भारत भारत सरकार द्वारा यदि प्रत्येक व्यक्ति का एक केंद्रीय डेटाबेस तैयार किया जा गया होता और जिसके आधार पर सभी प्रकार की सरकारी सुविधाओं का आप देखते हैं कि लाभ मिलता, तो प्रत्येक वर्ष सर्वे और लाभार्थियों की पहचान के नाम पर खर्च होने वाले हजारों करोड़ रुपए की बचत होती। इन सुविधाओं का लाभ लेने हेतु नागरिकों को अलग अलग सरकारी कार्यालयों के चक्कर नहीं लगाने पड़ते। इस बार की जनगणना कराते समय केंद्र सरकार यदि जनगणना को सभी नागरिकों के आधार नंबर से पुष्ट करके ऑनलाइन कराती है और साथ ही इसे पैन पहचान पत्र, परिवार रजिस्टर और पहचान परिवार पहचान पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र, विवाह तलाक पंजीकरण आदि से भी जोड़ दिया जाता तो भविष्य में किसी प्रकार के सर्वे या लाभार्थी की पहचान के लिए हजार करोड़ रुपए खर्च करने की जरूरत नहीं होगी। और इसी तरह हमारे पास भविष्य के लिए हर प्रकार के रियल टाइम आंकड़े उपलब्ध होंगे। इसलिए भारत सरकार को चाहिए कि इस जनगणना के माध्यम से एक ऐसा नेशनल डेटाबेस तैयार किया जाए जिसमें सी आर एस पोर्टल के माध्यम से जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र जारी होने पर संबंधित परिवार की संख्या स्वतः ही घट या बढ़ सकती है। साथ ही यदि इसी जनगणना के माध्यम से ही सभी के विवाह एवं तलाक का भी अनिवार्य रूप से पंजीकरण करा लिया जाता तो प्रत्येक परिवार से संबंधित हर प्रकार के आंकड़े हमारे पास उपलब्ध रहेंगे। नीति निर्माण करने और देश की प्रगति के लिए आवश्यक है कि भारत सरकार इस ओर ध्यान दे। और इस तरह से आप देखेंगे कि आज के संपादकीय पाठ की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। जातिगत जनगणना के पक्ष में भी बहुत सारे लोग रहते हैं। वो कहते हैं कि अगर जाति आधारित जनगणना हुई तो सही आंकड़े आएंगे, किस जाति की क्या संख्या है, उनकी क्या समस्याएं, किन किस तरह से उनका समाधान हो सकता है, ये मालूम चलेगा, उनके लिए ये कौन सी योजनाओं की जरूरत है, ये सब हो पाएगा। और जो लोग इसका विरोध करते हैं वो कहते हैं कि आपसी दुश्मनी बढ़ेगी, कि हमारी जाति इतनी, हमारी जाति इतनी, तो इसलिए विरोध भी करते रहते हैं। आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी राय आप लोग बता सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।